Hello, Assalamu alaikum my all YouTube family. How are you all? I hope so you all are doing just fine like I'm doing here. So welcome back to my channel AL-BARAKAH FOODS. वो तमाम लोग जो मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। आज आप लोग के साथ बीफ निहारी की रेसिपी शेयर करूंगी। उसके लिए हमने माश की दाल ले ली, गंदम ले ली, मूंग की दाल ले ली, चने की दाल ले ली, थ्री बाई फोर कप तमाम चीज़ें हम लेंगे। राइस हमने ले लिए हैं सेम क्वांटिटी में। उसके बाद हमने बाकी सारी भी दालें इसमें मिक्स कर दी और इसमें हमने ओट्स भी मिक्स कर दिए हाफ कप। अभी वन बाय वन इन तमाम चीज़ों को हम एक बाउल में शिफ्ट करेंगे, एक्सेप्ट wheat, क्योंकि wheat थोड़ी सी हार्ड होती है इसलिए हम उसको अलग से सेपरेट एक बाउल में डालेंगे। तमाम दालों को इसमें डाल देंगे, इनको मिक्स कर लेंगे। अभी गंदम ही हमने सेपरेट बाउल में निकाल ली थी, उसके अंदर भी हम गर्म खौलता हुआ पानी डालेंगे और इन दालों के अंदर भी, और इसको रख देंगे तकरीबन एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएंगी। गर्म पानी डालने का ये फ़ायदा होता है, अदरवाइज़ अगर आप इनको ओवरनाइट भिगो के रखेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा। अभी हमने एक कप ऑयल ले लिया और इसमें तीन स्लाइस किए हुए अनियन शामिल कर दिए। इनको अच्छे से कर लेंगे फ्राई। इनको गोल्डन ब्राउन होने तक हमने इनको फ्राई करते रहना है। फ्राई हमारे हो चुके हैं। फिर इसमें टू टेबल स्पून डाल देंगे जिंजर और गार्लिक का पेस्ट। इनको भी दो से तीन मिनट अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अभी इसके अंदर हम डाल देंगे एक किलो बीफ।
बीफ को भी अच्छे से इसमें भून लेना है। तकरीबन पाँच से मिनट दस मिनट के लिए आपने बीफ को अच्छे से भूनना है। अभी आ जाती है बारी मसाला जात की। इसमें हाफ टी स्पून हम डाल देंगे हल्दी पाउडर का। नमक इसमें डाल देंगे एक चम्मच। लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देंगे डेढ़ चम्मच। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी दलीम चाहिए तो इसमें आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। रेड चिली फ्लेक्स हम डाल देंगे एक चम्मच। गरम मसाला डाल देंगे आधी चम्मच। बस इतने से मसालों से हमारी दलीम तैयार होगी और बहुत ही मज़ेदार बनेगी। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मसाला जात की भुनाई कर लेनी है। पाँच से दस मिनट अब इसको मज़ीद भूनेंगे। अभी इसको पंद्रह मिनट के लिए मज़ीद और कुक करना है, पाँच से दस मिनट भुनाई के बाद। अभी इसके अंदर आप पानी शामिल कर देंगे तकरीबन एक लीटर पानी। मैंने इसमें थोड़ा एक लीटर से ज़्यादा ही ऐड किया था क्योंकि बीफ ने अभी गलना भी है और फिर हमें थोड़ी सी ग्रेवी भी चाहिए जिसके अंदर बाकी चीज़ें पकेंगी। अभी एक पैन के अंदर हमने डेढ़ लीटर पानी ले लिया और उसमें तमाम दालों को मिक्स कर देंगे। गंदम को हमने अच्छे से ब्लेंड कर लिया था क्योंकि इसको गलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसका बहुत ही फाइन सा हमने पेस्ट बना लिया, तमाम दालों के साथ मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर के बाद दालें बॉयल हो जाएंगी, फिर इनको हम अच्छे से ब्लेंडर से ब्लेंड कर लेंगे।
दालों को बहुत अच्छे से हमने ब्लेंडर से ब्लेंड कर दिया है। इस तरह एक फ़ाइन सा पेस्ट तैयार हो गया है। फिर हमने जितना भी हमारा बीफ था उसको हमने सेपरेट एक बड़े से बर्तन में शिफ्ट कर दिया और इसको भी अच्छे से हम मैश कर लेंगे। आपको थोड़ी सी ग्रेवी नज़र आ रही है, अभी daleem ने इसके अंदर दालों के साथ मिक्स होकर पकना है, तो हमें थोड़ी बहुत ही इसमें ग्रेवी चाहिए। ये भी अच्छे से मैश हो चुका है, हमारा बीफ अच्छे से गल चुका है। अभी जो हमने दालों और गंदम का पेस्ट तैयार किया था वो इसके अंदर शामिल कर देंगे और इसको हल्की आंच पे पकने के लिए छोड़ देंगे। चम्मच हिला के इसको अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। अभी इसको हम पकने देते हैं। आंच आपने बहुत ही मीडियम रखनी है ताकि daleem हमारी बहुत अच्छे से रेडी हो जाए। अभी हमने एक पैन ले लिया और उसके अंदर हम ऑयल डाल देंगे। जब ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा तो इसमें आपने प्याज शामिल कर देने हैं, 2 से 3 अदद। इनको इस तरीके से आपने इनकी कटिंग कर लेनी है और इनको बहुत अच्छे से गोल्डन फ्राई करना है आपने। हमारे बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इस तमाम तड़के को daleem के अंदर शिफ्ट कर देंगे। थोड़े से प्याज मैंने ब्राउन किए हुए सेपरेट कर लिए थे इसकी डेकोरेशन के लिए। इसकी एंड पे जो हम गार्निशिंग करेंगे उसके लिए हमें प्याज चाहिए होंगे। तड़का हमारा रेडी हो चुका है और daleem की कंसिस्टेंसी हमें इतनी ही चाहिए। मज़ीद इसको 5 से 10 मिनट पका लेंगे और बहुत ही मज़ेदार सी डिलीशियस देगी स्टाइल की daleem हमारी रेडी हो चुकी है। अभी इसको हम डिश आउट कर लेंगे। जो सेपरेट मैंने प्याज अलग से करके रखे हुए थे उससे मैं इसको अच्छे से गार्निश कर लूँगी। फिर कुछ मैंने अदरक के स्लाइसेस रखे हुए थे, कुछ लेमन, इन तमाम चीज़ों से आप इसको अच्छे से गार्निश कर लें और इन्जॉय करें। Thanks for watching my video. Subscribe my channel and press the bell icon for all the latest updates.